नमस्कार सिटी पोश्ट पे आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ वजीर सराब बंदी जो है बिहार में लगातार बिफल हो रही है आज से दो दिन पहले गी बिहार में सराब माफ्याओं के साथ प्लिस की मुटवेर होई थी जिसमें दरोगा जो है शहीद हो गए थे और चौकीदार जो है वो गंभी रूप से जक्मी हो गए थे तो इसको लेकर के सराब बंदी पे लगातार सवाल उठाया जा रहा है लेकिन आज जो है नितिश कुमार का एक बयान आया है उन्होंने कहा है कि अधिकारी जो है वो आम जो लोग है गाउं के उससे सहयोग लें कि किसके पास सराब है इस पे हमने बात की बीजेपी के नेता ग्यानेंदर सिंग ग्यानू से तो उनका कहना है कि सराब बंदी जो है पूरी तरीके से सफल नहीं है कहीं ने कहीं उन्होंने एक तरीके से सराब बंदी को बिफल बताया और इसारों इसारों में ही नितिश कुमार को लेकर के कहा है कि सराब बंदी का जो है जो 100% होना चाह पुरी तरह तो सफल लही रहा है खुड़ा अभी भी जितनी कड़ाई होनी चाहिए उसके और मेरे ख्याल से पुलिस को ऐसे अलग करना कैं थ्माते को इससे अलग करना चाहिए की अभी पूरी तरह बंग नहीं हुआ है अपक्ताइब इसमें लगे उश्माफ्या इसमें तो आपने सुना ग्यानेंद्र सिंग्यानू के बाद को जो कह रहा है कि सराब बंदी जो है पुरी तरीके से लागू नहीं है ये कहीं नहीं बिफल हो रही है तो देखने बाली बात यह होगी कि NDA सरकार की जो एक मुख्य सहयोगी है BJP वो सराब बंदी को बिफल बता रही है तो नितीश कुमार जो है सराब बंदी को सफल साबित कर रहे हैं तो आगे क्या कुछ इस पे निरनय आता है और क्या परतिक्रिया आता है यह देखने बाली बात होगी तो आपको हम लगतार इसी खबरों से अपडेट रखेंगे अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दे सब्सक्राइब कर ले और इस